हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RAHUL ACADEMY पर। आज हम आपके फिजिक्स से महत्वपूर्ण साठ क्वेश्चन करेंगे। ये आपके ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए सारे क्वेश्चन हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि डेसिबल किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है, तो ध्वनि को मापने के लिए डेसिबल का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि एम्पियर क्या मापने की इकाई है, तो एम्पियर से आपका करंट मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि यंग प्रत्यास्थता गुणांक का एसआई मात्रक क्या होता है, तो इसका मात्रक आपका न्यूटन प्रति वर्ग मीटर होता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई थी, तो वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं, तो इसे कैलोरी में मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत मात्रा की इकाई क्या होती है, तो विद्युत मात्रा की इकाई आपका एम्पियर होता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या होती है, तो यह आपका डायोप्टर होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि कैंडेला मात्रक है, तो कैंडेला आपका ज्योति तीव्रता का मात्रक है। अगला क्वेश्चन है कि जूल इकाई है, तो देखिए जूल आपका ऊर्जा का और कार्य का मात्रक होता है, दोनों का मात्रक आपका जूल होता है। अगला क्वेश्चन है कि ल्यूमेन किसका मात्रक है, तो ल्यूमेन आपका ज्योति फ्लक्स का मात्रक होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि दाब का मात्रक क्या होता है, तो दाब का मात्रक आपका पास्कल होता है। कार्य का मात्रक क्या होता है, तो देखिए कार्य और ऊर्जा का मात्रक आपका जूल होता है। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश वर्ष इकाई है, तो प्रकाश वर्ष आपका दूरी का इकाई है। अगला क्वेश्चन है कि जड़त्व का माप क्या है, तो जड़त्व का माप आपका द्रव्यमान होता है। अगला क्वेश्चन है कि एंगस्ट्राम क्या मापता है, तो एंगस्ट्राम आपका तरंग दैर्ध्य मापता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है। अगला आपका क्वेश्चन है सत्रह नंबर कि किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षण होती है, तो यह आपके ब्रह्मगुप्त के द्वारा बताया गया था। अगला क्वेश्चन है कि यदि एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाए तो घड़ी होगी, तो घड़ी आपका सुस्त होगी। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने से किसका उत्पादन होता है, तो यह आपका प्रकाशीय ऊर्जा का उत्पादन हो जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है। अगला आपका क्वेश्चन है कि जब हम रबड़ के गद्दे वाली सीट पर बैठते या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है, ऐसे पदार्थ में पाई जाती है, तो ऐसे पदार्थ में आपका स्थितिज ऊर्जा पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि द्रव्य में आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए किसी ठोस द्वारा प्राप्त उछाल की मात्रा निर्भर करती है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ठोस द्वारा हटाए गए द्रव्य की मात्रा पर निर्भर करती है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि जल पृष्ठ पर लोहे के टुकड़े के ना तैरने का कारण है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका देखिए क्या होगा, लोहे द्वारा विस्थापित जल का भार लोहे के भार से कम होता है। अगला क्वेश्चन है कि वेग, संवेग और आपका कोणीय वेग कैसी राशि है, तो ये सभी आपका सदिश राशि है। अगला क्वेश्चन है कि अदिश राशि है, तो देखिए ऊर्जा आपका अदिश राशि है और ऊर्जा का मात्रक क्या होता है, तो ऊर्जा का मात्रक आपका जूल होता है और कार्य का मात्रक भी आपका जूल होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि बल गुणनफल है, तो बल आपका द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल है। अगला क्वेश्चन है कि जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर उतरता है तो उसके शरीर में उपस्थित भार घट जाता है तथा मात्रा अपरिवर्तित रहती है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है। अगला आपका क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर कि किसी पिंड के उस गुणधर्म को क्या कहते हैं जिससे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गति की स्थिति में किसी भी परिवर्तन का विरोध करता है, तो इसे हम जड़त्व कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि न्यूटन के पहले नियम को क्या कहते हैं, तो न्यूटन के पहले नियम को आपका जड़त्व का नियम कहा जाता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पार्सेक इकाई है, तो पार्सेक आपका दूरी की इकाई है। अगला क्वेश्चन है कि वायुमंडल वायुमंडल के बादलों के तैरने का कारण है, तो यह यह आपका घनत्व के माध्यम से तैरता है। अगला क्वेश्चन है कि जब कोई नाव नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो थोड़ी ऊपर की ओर उठ जाती है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पानी का घनत्व अधिकतम होता है, तो पानी का अधिकतम घनत्व आपका चार डिग्री सेल्सियस पर होता है। अगला क्वेश्चन है कि वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा, तो घनत्व आपका अपरिवर्तित रहता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि तैराक को नदी के मुकाबले समुद्री पानी में तैरना आसान क्यों लगता है, तो देखिए इसलिए लगता है क्योंकि समुद्री पानी का घनत्व साधारण पानी से ज़्यादा होता है। अगला क्वेश्चन है कि यदि पृथ्वी का द्रव्यमान वही रहे और त्रिज्या एक परसेंट कम हो जाए तब पृथ्वी के तल पर जी का मान क्या होगा, तो जी का मान आपका क्या होगा बताइए, तो दो परसेंट बढ़ जाएगा। अगला आपका देखिए क्वेश्चन है कि ऊंचाई की जगहों पर पानी 100 डिग्री सेल्सियस के नीचे के तापमान पर क्यों उबलता है, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, क्योंकि वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है अतः उबलने का बिंदु नीचे आ जाता है। अगला आपका क्वेश्चन है कि बर्नौली प्रमेय आधारित है, तो यह आपका ऊर्जा संरक्षण पर काम करता है। अगला आपका क्वेश्चन है कि लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है किस परिघटना का कारण है, तो यह आपका पृष्ठ तनाव के कारण ऐसा होता है।
अगला क्वेश्चन है कि यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जी का मान पर क्या असर पड़ेगा? तो जी का मान आपका बढ़ता है। अगला क्वेश्चन है कि शरीर का वजन ध्रुवों पर अधिकतम होता है। शरीर का वजन ध्रुवों पर कितना होता है? तो ध्रुवों पर आपका अधिकतम होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है। अगला आपका क्वेश्चन है कि जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं बदलेगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो तो उस समय व्यक्ति का भार आपका अधिक मालूम पड़ता है। अगला आपका क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति एक दीवार को धक्का देता है पर उसे विस्थापित करने में असफल रहता है तो वह व्यक्ति कितना का कार्य करता है? तो वह व्यक्ति कोई भी कार्य नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है कि पहाड़ी पर चढ़ता एक व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है क्योंकि शक्ति संरक्षण हेतु यह नियम कार्य करता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पीसा की एक ऐतिहासिक मीनार तिरछी होते हुए भी नहीं गिरती क्योंकि क्योंकि इसलिए नहीं गिरती क्योंकि इसके गुरुत्वीय केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा आधार से होकर जाती है। अगला क्वेश्चन है कि गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो यह आपके न्यूटन के द्वारा किया गया था। देखिए ये आपके ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके किसी न किसी एग्जाम में सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि ऊर्जा संरक्षण का आशय है कि ऊर्जा का ना तो सृजन हो सकता है और ना ही विनाश हो सकता है, यानी कि ऊर्जा ना ही नष्ट हो सकती है ना ही यह खत्म हो सकती है। ऊर्जा का एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तन केवल हो सकता है। अगला आपका क्वेश्चन है कि क्यूसेक से क्या मापा जाता है? तो क्यूसेक से आपका जल का बहाव मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि किसी पिंड का भार ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है, तो पिंड का भार ध्रुवों पर कितना होता है? तो ध्रुवों पर आपका सर्वाधिक होता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज किस देश के रहने वाले थे? तो ये आपके ग्रीस के रहने वाले थे। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर ना चिपकने का कारण है, तो आसंजक बल के अभाव के कारण यह आपका चिपक नहीं पाता है। अगला क्वेश्चन है कि तुल्यकारी उपग्रह घूमता है पृथ्वी के गिर्द गिर्द तो यह आपका पश्चिम से पूरब की ओर घूमता है। अगला क्वेश्चन है कि किसी कालीन की सफाई सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होता है? तो उसमें आपका गति का पहला नियम लागू होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि लोलक की आवर्तकाल किस पर निर्भर करती है? तो लोलक की आवर्तकाल आपके लंबाई के ऊपर निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन है कि लोलक घड़ियाँ गर्मियों में क्यों सुस्त हो जाती है? क्योंकि देखिए लोलक की लंबाई बढ़ जाती है, जिससे इकाई दोलन में लगा हुआ समय बढ़ जाता है। तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा, ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला आपका देखिए क्वेश्चन दे रहा है कि किसी सरल लोलक की लंबाई चार परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल पर क्या असर पड़ेगा? तो आवर्तकाल आपका दो परसेंट बढ़ जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है और आपके आने वाले किसी भी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, तो इन सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से रट लीजिएगा। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि यदि लोलक, अगला आपका क्वेश्चन है कि यदि लोलक की लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो लोलक के झूले, झूलने का समय क्या होगा? तो झूलने का समय आपका दोगुना होता है। अगला आपका क्वेश्चन है कि पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समयावधि क्या होगी? तो समयावधि आपका बढ़ जाएगी। अगला क्वेश्चन है कि घड़ी के स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा कौन सी ऊर्जा होती है? तो वो आपका स्थितिज ऊर्जा होती है। तो देखिए आज हमने आपके भौतिक विज्ञान से महत्वपूर्ण साठ क्वेश्चन लगाए। ये आपके ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके बार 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 रिपीट होते हैं आपके हर एग्जाम में, तो इसे आप अच्छे से रट लीजिएगा। और पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आपको क्या करना है, तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। और एक बात, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।